Hello future doctors. So students, अगर आप NEET 2023 की प्रिपरेशन में लग गए हैं तो मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, आपके साथ एक कंप्लीट Roadmap शेयर करना चाहता हूं NEET 2023 की प्रिपरेशन का। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट, मैं बिल्कुल कहना चाहूंगा कि वाकई में आपको हमारे सेशन अच्छे लगते हैं तो सेशन को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में, क्योंकि ज्ञान बांटने से हमेशा बढ़ता है। और आपको पीडीएफ की रिक्वायरमेंट है, जितने भी लेक्चर्स हम आपको देते हैं उनकी सबकी पीडीएफ हम आपके साथ शेयर करते हैं Aakash Byju's NEET official Telegram channel पे। सो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हमें यह देखना चाहिए कि जो हमारा NEET 2022 का एग्जाम हुआ था वहां से क्वेश्चंस कौन से चैप्टर से आए थे। सो इससे हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि कौन से चैप्टर्स हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैं ये टॉपिक्स आपके साथ में शेयर कर रहा हूं। अगर मैं फिजिकल केमिस्ट्री की बात करूं तो फिजिकल केमिस्ट्री में टोटल 18 क्वेश्चन आए थे और ये 18 क्वेश्चन मोल कॉन्सेप्ट से हमारे पास में जो क्वेश्चंस आए थे वो आए थे 2 क्वेश्चंस, गैसियस स्टेट से 1, एटॉमिक स्ट्रक्चर से हमारे पास में आए थे 2, केमिकल इक्विलिब्रियम से 1, आयनिक इक्विलिब्रियम से 1, थर्मोडायनेमिक्स से 1, रिडॉक्स रिएक्शन से 1, सॉलिड स्टेट से 2 क्वेश्चन आए थे, सॉल्यूशन से 1, केमिकल काइनेटिक्स से 2, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री इंपॉर्टेंट है 3 और सरफेस केमिस्ट्री 1। तो टोटल 18 क्वेश्चन फिजिकल केमिस्ट्री से आए। इसके बाद में स्टूडेंट अगर हम बात करते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से 16 क्वेश्चन हमें देखने को मिले। जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री सबसे इंपॉर्टेंट है, 4 क्वेश्चन यहां से आए थे। हाइड्रोकार्बन से 1, halo alkanes haloarenes 1, alcohol phenol ether से 1 क्वेश्चन आया था। Carbonyl compound again most important chapter, 4 question हमें आपसे देखने को मिले थे। अमाइन से 2, बायोमोलिक्यूल से 1, पॉलीमर से 1 और केमिस्ट्री एवरीडे लाइफ से 1 क्वेश्चन आया था। मतलब कि सारी चैप्टर से क्वेश्चन आए थे। इसके बाद में स्टूडेंट अगर हम बात करते हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से भी हमें वहां पे 16 क्वेश्चन देखने को मिले और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पीरियोडिक प्रॉपर्टीज से 3 क्वेश्चन आए थे, केमिकल बॉन्डिंग से 2, एस ब्लॉक से 1, P block 5 most important chapter है, डी एंड एफ ब्लॉक से 1, कोऑर्डिनेट कंपाउंड से 2, मेटलर्जी से 1 और एनवायरमेंटल केमिस्ट्री से 1। फिर से इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से भी हर एक चैप्टर से क्वेश्चन देखने को मिला था। तो इससे आप ये डिसाइड कर सकते हैं कौन से क्वेश्चन आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन से क्वेश्चन आपके लिए कम, आ, मतलब सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट है बट हमें ज्यादा फोकस कौन से पर्टिकुलर चैप्टर पे करना है, क्योंकि यही एक जनरल पैटर्न देखने को मिलता है। और स्टूडेंट्स के बाद में अगर हम बात करते हैं तो ये हमारा परसेंटेज वाइज जो डिस्ट्रीब्यूशन है, फिजिकल केमिस्ट्री से 36%, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से जो है 32% और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री 32% जो पार्ट आया है NEET 2022 के अंदर। सो इसके बेस पे हम NEET 2023 की प्रिपरेशन देख सकते हैं। अगर हम यहाँ पे क्लास वाइज डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें सो ट्वेल्थ क्लास से 56% पार्ट आया था और 11th class से 44%। पर ऐसा नहीं होता, क-, क-, आप ये मान के चलिए कि दोनों जो 11th और 12th से 50-50% पार्ट आएगा।
इसके बाद में स्टूडेंट अगर हम यहाँ पे आ, बात करते हैं तो अब हम कौन से स्टेप्स को फॉलो करें NEET 2023 की प्रिपरेशन में, हम इसको देख के चलेंगे। सबसे पहले हमारे पास में डेली रूटीन। तो स्टूडेंट हमारा एक डिसिप्लिन होना चाहिए। आप अगर देखिए, मैं बहुत सिंपल से डेली रूटीन के लेके अगर मैं बात करता हूं तो मैं स्टूडेंट से अक्सर ये कहता हूं कि अगर आप थ्री हंड्रेड डेज भी स्टडी कर रहे हैं, वाकई में बिल्कुल सीरियसली थ्री हंड्रेड डेज की स्टडी कर रहे हैं और पर डे आप सिक्स आवर की सेल्फ स्टडी करते हैं, सो आपके पास में जो स्टडी आवर्स निकल के आते हैं वो हमारे पास में आते हैं 1800 आवर्स। सो स्टूडेंट्स 1800 आवर्स अगर आप देते हैं और बिल्कुल सीरियसली इन 1800 आवर्स को आप आ, अपनी स्टडी में खर्च करते हैं तो आप वाकई में 650 प्लस मार्क्स तक पहुंच सकते हैं। क्योंकि कोचिंग के अंदर भी हमें क्या होता है, टाइम देना होता है, कोचिंग के अंदर भी हमारा टाइम चला जाता है। तो अगर आप इक्वल मान के चले तो आपको 12 आवर्स डेडिकेटेडली अपने स्टडी को देने होंगे, 50% कोचिंग के अंदर, 50% self study. Self study is more important than coaching, इस बात को याद रखिएगा। इसके बाद में स्टूडेंट हमारे पास आती है स्टडी मटेरियल। तो आप ना मल्टीपल बुक्स को बिल्कुल फॉलो मत करें। स्टडी मटेरियल को लेके अगर मैं बता रहा हूं तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट है आपके एनसीईआरटी और आपके क्लास नोट्स। जो भी आप जिस भी टीचर से पढ़ रहे हो उसके क्लास नोट्स और एनसीईआरटी से अपने सेल्फ नोट्स बनाइए। और इसके अलावा जब क्वेश्चंस के लिए आप एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन करें, आप 35 ईयर के क्वेश्चन लगाएं और जो भी नए क्वेश्चन आपको देखने को मिले, तो ये इतना स्टडी मटेरियल नीट एग्जाम के लिए सफिशिएंट है। इवन अगर आप आकाश इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं तो आकाश इंस्टीट्यूट के जो मॉड्यूल्स हैं वो भी मोर देन सफिशिएंट होंगे आपको 720 मार्क्स भी गेन करने के लिए, क्योंकि बच्चों ने वहां से उन मॉड्यूल्स को फॉलो करते हुए भी 720 मार्क्स वो लेके आए हैं। इसके बाद में स्टूडेंट हमारे पास इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है हमारा टाइम मैनेजमेंट। देखिए जो नीट का एग्जाम है ना वो सिर्फ नॉलेज का एग्जाम नहीं है, ये भी है कि आप अपने एग्जाम को किस तरीके से कंप्लीट करते हैं, आप क्या टाइम मैनेज कर पा रहे हैं क्वेश्चंस को करने के लिए। तो ये जरूर देखें कि आपको अपनी एक्यूरेसी के साथ साथ स्पीड को भी मेंटेन करना है। पहले एक्यूरेसी की तरफ बढ़िए, फिर आप स्पीड को मेंटेन करिए। जब आप मॉक टेस्ट देते हैं तो मॉक टेस्ट को आपको देखना है कि आपको मॉक टेस्ट थ्री आवर्स के अंदर ही खत्म करना है। अगर आपको थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट मिल रहे हैं तो आप कंप्लीट थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट के अंदर ही अपना मॉक टेस्ट खत्म करें। और बबल्स फिल करने की आपको प्रैक्टिस डालिए, जो आपको ओएमआर शीट मिलती है उसको भी फिल करने की प्रैक्टिस आपको होनी चाहिए और वो सब कुछ जो है आपका टाइम लिमिट के अंदर होना चाहिए। तो पेपर के अंदर टाइम मैनेजमेंट बहुत जरूरी है। अभी से आप डिसाइड कर लें कि भाई आप किस तरीके से जो है अपने पेपर का टाइम मैनेज करेंगे। पेपर में अगर आपको मॉक टेस्ट के अंदर टाइम मैनेजमेंट करना आ गया तो आपको आपके रियल एग्जाम के दिन स्ट्रेस नहीं होगा, आप बहुत आसानी से अपना पेपर अटेम्प्ट कर पाएंगे। स्टूडेंट्स, इसके बाद में हमारे पास में इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि मैंने आपको बताया कि भाई अगर जब भी आपको लगे कि सर किस तरह की प्रिपरेशन की रिक्वायरमेंट है नीट एग्जाम के लिए, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए। आप अगर किसी भी चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद में उसके 35 ईयर को सॉल्व कर रहे हैं और आपसे 90% क्वेश्चन एक बार में हो जाते हैं बिना थ्योरी को रेफर किए हुए, तो उसका मतलब मानिए कि आप, आपकी जो प्रिपरेशन है सही ट्रैक पे है। उसके साथ साथ मॉक टेस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। आप इस तरह से अपने आप को एनालाइज कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने से आपको समझ में आएगा पर्टिकुलर चैप्टर से किस तरह के क्वेश्चन फ्रेम होते हैं, क्वेश्चन की क्या लैंग्वेज होती है, वो कैसे हमें ऑप्शन दे के ऑप्शन में फंसाता है, कैसे ऑप्शन के साथ में इजी क्वेश्चन को भी वो टफ कर देता है examiner. So previous year question को जरूर सॉल्व करिएगा। अब स्टूडेंट इसके साथ साथ कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो अभी बिल्कुल टेंथ से इलेवेंथ में आए हैं, तो मैं आपको बता देता हूं कि आपको आपका जो नीट का पैटर्न है वो क्या है एंड में। सो नीट का जो एग्जाम होता है हमारे पास में स्टूडेंट ऑफलाइन एग्जाम होता है, ओएमआर शीट पे हमें अपनी आंसरिंग करनी होती है। ड्यूरेशन ऑफ एग्जाम जो है थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट का है और हमें टोटल टू हंड्रेड क्वेश्चन में से 180 क्वेश्चंस को क्या करना है, अटेम्प्ट करना है। हर एक क्वेश्चन, हर एक आ, पेपर में हमें आ, जो है आ, 50 क्वेश्चन पर सब्जेक्ट मिलेंगे, 50 केमिस्ट्री, 50 फिजिक्स, 50 बॉटनी, 50 जूलॉजी, उसमें से 45 क्वेश्चंस को हमें क्या करना है, अटेम्प्ट करना है। और यहाँ पे जो है नेगेटिव मार्किंग है, अगर आपका क्वेश्चन करेक्ट होता है तो आपको 4 मार्क्स मिलेंगे। अगर आप नेगेटिव मार्किंग करते हैं, अगर आपका क्वेश्चन रॉन्ग हो जाता है तो आपका 1 मार्क्स माइनस वन हो जाएगा। अगर आप क्वेश्चन छोड़ देते हैं तो आपके 0 मार्क्स आपको मिलेंगे। और टोटल मैक्सिमम मार्क्स जो आएंगे वो 720 जो मार्क्स का आपका पेपर होने वाला है। अब स्टूडेंट ये आता है कि क्या हम कितनी बार अटेम्प्ट दे सकते हैं नीट के। भाई नीट के अटेम्प्ट पे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई एज रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आप किसी भी एज के स्टूडेंट हैं आप बिल्कुल दे सकते हैं। मल्टीपल टाइम नीट के एग्जाम के अंदर आप अपीयर हो सकते हैं। तो ये सारी जानकारी उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी जो NEET 2023 की प्रिपरेशन करने जा रहे हैं। मैंने आपको सारी डिटेल में चीजें बता दी हैं। मैंने आपको बताया कौन से चैप्टर से किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन आते हैं, आपको किस तरह से क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं, आपका रोड मैप क्या होना चाहिए, कौन सी बुक्स या नोट्स इंपॉर्टेंट हैं और नीट का पैटर्न क्या है। तो स्टूडेंट बिल्कुल बताते रहिएगा कि ये सारी जो इंफॉर्मेशन है, सारी जानकारी आपको कैसी लगती है, कमेंट करके मुझे बिल्कुल बताइएगा। Thank you guys, thank you very much, good luck for your NEET 2023।